कैसे आपका कोई हीरो बनेगा? आप कभी अपने हीरो को नहीं पहचानते। वो लोग ज्ञान बांट रहे हैं, इनको तो शर्म से मर जाना चाहिए था, क्योंकि जिनको उठाना था वो उठा ही नहीं रहे, वो सिर्फ चल रहा है बस। संसद के अंदर waqf board पास हो गया, आपकी गिनती कितनी थी? इन बातों से कुछ लोग नाराज हो जाते हैं मुझसे। मैंने कहा जब मैं यहां खड़ा होता हूं तो मैं वो पुष्पेंद्र नहीं होता जो सड़क पे होता है। वहां मैं कुछ कंप्रोमाइज कर लेता हूं, यहां पे नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे किसी को खुश नहीं करना है। अगर नाराज कोई होता हो तो तथ्यों पे होए। हां, मेरी शक्ल अच्छी नहीं लगती, मेरी जाति अच्छी नहीं लगती, तो यह आपकी समस्या हो सकती है, मेरी नहीं है। आप सोचो कि इसी संसद में आपके लोग बैठे हुए थे और waqf board कानून आया, जब अल्पमत की सरकार थी नरसिम्हा राव की, तब संशोधन हो गया और फिर 2013 में संसद में आया, उस पर डिबेट हुई है और उस डिबेट में किसी ने पूछा नहीं। ऐसा कानून दुनिया की किसी संसद में नहीं बन सकता। कानून क्या हुआ कि waqf board एक प्राइवेट बॉडी है, चार एक साथ पजामा पहन के लोग खड़े हो जाएं कि हम एक हैं, इस टाइप की बॉडी है, और उन्होंने एक कानून बना दिया। और कानून ये संसद के अंदर जो चीजें हुई हैं वो बता रहा हूं, कभी-कभी सोचेंगे कि अच्छा ऐसा कैसे हो सकता है। अगर आपके अंदर थोड़ी सी भी ईमानदारी होगी तो आपको लगेगा ये हो ही नहीं सकता है, लेकिन मैं पूरी ईमानदारी से कह रहा हूं हो चुका है। Waqf board एक प्राइवेट बॉडी है, उस प्राइवेट बॉडी ने संसद में अपने लोगों के द्वारा एक बिल रखवाया कि waqf board जिसकी कोई संवैधानिक वैल्यू नहीं है, उसको क्या अधिकार है यह अंदाजा नहीं है आपको। उसको यह अधिकार दिया गया, संसद में बहस हो रही है, बहस में आपके 123 हैं, कहीं बहस मिल नहीं रही कि किसी ने चू मुंह खोला हो। उसके तहत कहा गया कि waqf board को यह अधिकार संसद में पास किए हुए बिल ने दिए हैं। उसमें यह कहा गया कि waqf board का कोई आदमी, वो कलकत्ता में बैठा है, वो आसाम में बैठा है, वो कन्याकुमारी में बैठा है, ये महत्वपूर्ण नहीं है। ये जो महान हॉल है, इस हॉल का कोई मालिक होगा, सरकार होगी या गैर सरकारी कोई आदमी होगा। Waqf board के दो लोग एक चिट्ठी लिखेंगे, चिट्ठी Waqf board जो प्राइवेट बॉडी है जिसका कोई सरोकार नहीं है, संसद फंसद से कोई कानून नहीं है, वो सिर्फ चिट्ठी लिखेंगे और आपका ये जो हॉल है जो इस जिस भी थाने में पड़ रहा हो, यहां हिंदूवादी सरकार आ जाए, उनके चचा आ जाएं, उनके ताऊ आ जाएं, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। वो चिट्ठी लिखेगा यहां के इमीडिएट जो थाना लगता होगा जिसमें ये हॉल आता होगा, और वो चिट्ठी में लिखेगा कि ये जो हॉल बना हुआ है ये हॉल waqf board की जमीन पे बना है। थानेदार को संसद ने क्या कहा है? और मेरी बात पे थोड़ा सा आपको अचंभा लग रहा हो तो दोबारा से हमारी टीम के साथी एक यूट्यूब चलाते हैं, we support पुष्पेंद्र कुलश्रेष्ठ, उस पे देश के सुप्रीम कोर्ट के वकील के साथ और बारीकियां बताई गई हैं, आपको और चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो वो थानेदार यहां आएगा, आपका दरवाजा खटखटाएगा और पूछेगा यहां का मालिक कौन है भाई? तो कोई मालिक जाएगा बेचारा बाहर निकल के, कोई तो होगा ना मालिक। वो उससे कहेगा कि ये जो आपका हॉल है ये waqf board की जमीन पे बना हुआ है। तो एक सामान्य नागरिक, एक ईमानदार नागरिक, लॉ अबाइडिंग सिटीजन, वो ये कहेगा कि साहब ये आप गलत कह रहे हैं, ये तो मैं पचास साल से बिजली का बिल दे रहा हूं, ये जमीन के कागज हैं, ये ये हैं, वो यही सब दिखाएगा, हम सब यही करेंगे ना। उस थानेदार को संसद ने ये पावर दी है कि अगर आपने 24 घंटे में ये हॉल खाली नहीं किया तो वो थानेदार आपको उस भाषा में ये कहेगा कि you are encroacher. वो आपको पहले इंक्रोचर घोषित करेगा और इंक्रोचर घोते होते हुए दूसरी धाराओं के तहत आपको धक्के मारकर बाहर निकाल देगा और इस हॉल को खाली करा के इसका ताला लगा करके इसकी चाबी waqf board को दे देगा। और फिर यहां का मालिक, ये संसद है, ये किसी चौपाल में किसी ढाबे पे चर्चा नहीं हो रही है। इस जगह के मालिक के लिए संसद ने क्या कहा है, वो मालिक बेचारा सड़क पे बैठेगा सामान लेके और कहा कि आप न हाई कोर्ट जा सकते हैं न सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, आप कहां जाना है आपको पता है? उन्होंने कहा waqf board ने, waqf board के मेंबरों ने मिलके अपना एक ट्राइब्यूनल बनाया है, उसमें चाहे लोकल एमएलए हो चाहे लोकल वो हो, लेकिन पांचों सदस्य इंक्लूडिंग मुतवल्ली पांचों मुसलमान होने चाहिए। उनके सामने आप अपनी एप्लीकेशन देंगे कि ये मेरा हॉल है, ये मेरी जमीन है। जिन लोगों ने सुबह आपका कत्ल किया है, शाम को आप उनके सामने गुहार लगाएंगे और आप रिजेक्ट हो जाएंगे। ये आपका waqf board का कानून है। और इससे पहले कि आपको पता चले, आप शौक में आए, और मैं चाहता हूं आपको शौक लगे, आपको नींद ना आए, भगवान करे अगर आप ईमानदारी से यहां आए। अगर आपको नींद आ गई तो मैं समझूंगा कि कुछ लोगों के लिए।
साउंड की टाइम लिमिट मतलब सभा की टाइम लिमिट ज़्यादा बाहर का साउंड बंद करना पड़ेगा।
अच्छा सर, तो मैं बंद कर दूं, मैं कर देता हूं सर, मैं कर देता हूं सर, चिंता चिंता नहीं, नहीं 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 एक एक अरे मैं, अरे श्री राम है भैया, भाई साहब, कुछ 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 सरकारी चीजें होती हैं, वो ये, ये वही मुझे बुला के लाए हैं, उन्हीं ने टिकट दी है मुझे।
बाहर का साउंड बंद करना।
अब आप कहते हैं मैं उनकी ना सुनूं यार, वो कह रहे हैं कि सम, का मामला है, वो कुछ थोड़ा लीगल मामला होगा, कुछ सवाल ना खड़े हों, ये चलता रहे, मेरी कोई ऐसी वो नहीं है कि मैं ही आज पूरी रात बोलूंगा और अगली बार आपको हॉल ही ना मिले। और ठीक है, मैं मानता हूं, तो वो कुछ बाहर भी कुछ साउंड वाउंड का चक्कर होगा, चलें कोई बात नहीं, मुझे खुशी है कि आपको फिल्म अच्छी लग रही है। आप सोचिए, आप सोचिए कि इतने चिल्लाने के बाद मालूम है क्या अमेंडमेंट हुआ है? नहीं, आप अब जो है हाई कोर्ट जा सकते हैं। शॉकिंग न्यूज मालूम है क्या है जिससे नींद उड़ जाएगी आपकी? भारत का जो टोटल लैंड एरिया है, total land area of India, वो चले गए नामदार जी जो थे हमारे यहां, सुन लीजिएगा सर, आप पर्सनली कुछ मत लीजिएगा और मेरी बातों को लार्जर टर्म्स में देखिएगा। आप अच्छे भले आदमी होंगे, ये मत कहिए कि जो कुछ मैंने सबके लिए कहा है वो आपके लिए भी कहा है। आप शामिल हो नहीं हो मुझे नहीं पता, लेकिन, लेकिन आपको मैं इसलिए, इसलिए, इसलिए नहीं, वो अपने आदमी हो, लेकिन इतने बहादुर तो हैं कि फिर भी बैठे हुए हैं, तो इसकी तो इज्जत करनी चाहिए। ये, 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 ये इस बात को दिखाता है कि अगर कुछ मेरे साथियों के बारे में गलत बोला जा रहा है तो मैं सुन तो लूं कि क्यों बोल रहा है ये आदमी, इसलिए ताली इनके लिए और बजा दीजिए।
और इनकी इस अदा पे इनको दोबारा जिता भी दीजिएगा। अब ठीक है, अब हो गया काम। अब लोग कहेंगे कि पुष्पेंद्र ने घुमा फिरा के ने जितवा दिया। कम से कम हिम्मत तो है सच सुनने की, नहीं अभी मुंह टेढ़ा करके निकल जाते हैं। ये कम से कम इतना तो काम करेंगे कि एक पागल आदमी ने ये ये बताया है भाई, ये दो से भी कह देंगे तो मेरा काम पूरा हो जाएगा। तो सिर्फ मेरा आपसे कहना है, भारत का जो टोटल लैंड एरिया है उसका सबसे बड़ा हिस्सा रेलवे के पास है। दूसरे नंबर पर लैंड एरिया भारत की डिफेंस फोर्सेस के पास है। ये मैं नहीं कह रहा, ये कोई मेरे घर में डाटा नहीं है, ये आंध्र प्रदेश का जज कह रहा है। तीसरे नंबर का लैंड एरिया वक्फ के पास है। और जब मैं वक्फ कहता हूं तो आप थोड़ा कंफ्यूज मत होइए। वक्फ का मतलब समझते हैं? हाँ ना, मैं बोल दीजिए, कोई घर की बात है। वक्फ का मतलब होता है कि आपने अपनी प्रॉपर्टी अल्लाह को दे दी। क्या कमाल का खेल है, अल्लाह के नाम प्रॉपर्टी दी जा सकती है, जब वापस लेनी है तो अल्लाह के साइन कहां होंगे? क्या कमाल का गेम है। गई अब तो अल्लाह के पास है, वहां से वापस तो आनी नहीं है क्योंकि आपको दस्तखत चाहिए, दस्तखत कौन करेगा? Waqf board की प्रॉपर्टी सेपरेट, उसमें किले, मज़ारें, कब्रिस्तान, ये वो, दुनिया के बाप दादे औरंगजेब जो उनके पिताजी थे उनकी जगह ये वो, वो ही है। और जो 22 करोड़ भाईजान रह रहे हैं वो दूसरी धरती पर रह रहे हैं। आप पांचवें नंबर की धरती आपके पास नहीं है। नींद आएगी आपको? 100 गज मेरी, 500 गज तेरी, ये मेरे चचा ने क्यों ले ली, ये मेरे सगे भाई ने ज्यादा क्यों ले ली, इसका मर्डर, उसका मर्डर, इसकी जमीन। पांचवें नंबर की जमीन 82 करोड़ सनातनियों के पास नहीं है क्योंकि आप 26 माले पर रह रहे हैं। दुनिया का नियम है जिसका जमीन उसी का देश। अगर नींद आपको आ जाए तो मुझे तो ताज्जुब होगा, मेरी तो नींद बहुत साल से उड़ी हुई है और मैं पूरे देश में आपकी नींद उड़ाने के लिए निकला हूं। आपके पास जमीन नहीं है, ताजमहल गया, वो नहीं है आपके पास। Archaeological survey of India Bharat सरकार का संगठन है, वो उसकी देखरेख करेगा, लेकिन अरबों खरबों रुपया जो उस पे आएगा वो उनके पास जाएगा। और वही अरबों खरबों रुपया है कि जब आप किसी बड़े काम के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक आसान सा, साधारण सा, अच्छा सा, बहुत महंगा सा वकील खड़ा करके किसी हिंदूवादी मामले में खड़ा करते हैं तो जिहादियों के पास अपना ना कोई वकील है, ना अपना कोई नाम है, लेकिन उनके पास इतना पैसा है कि वो 25 लाख में कपिल सिब्बल को खड़ा कर देते हैं और आपका वकील अपने किराए के पैसे की चिंता करता है।